Welcome to commerce lectures, I am neha. आज करेंगे हम class 12 macroeconomics एंड आज का हमारा टॉपिक है components of BOP, यानी balance of payment account के क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं। तो इसमें तीन चीज़ें आती हैं, एक है current account, एक है capital account, एक है official reserves account. इस वीडियो में हम सबसे पहले पढ़ेंगे current account के बारे में। Current account क्या करता है, उसमें क्या होता है। It records receipt and payment of foreign exchange which do not impact assets, liability status of a country in relation to the rest of the world. यानी ये अकाउंट क्या करता है, जितनी भी रिसीट्स और पेमेंट्स हैं उनको रिकॉर्ड करता है, यानी पैसा आना और पैसा जाना। पैसा कौन सा होगा, फॉरेन एक्सचेंज, यानी जब हम बाहर के देश के साथ कोई ट्रेड करेंगे तो वहाँ से पैसा आएगा भी और यहाँ से पैसा जाएगा भी, तो वो सभी चीज़ों का जो रिकॉर्ड होता है उन पैसों का लेने और देने का, वो current account में होता है। और एक बात है, चाहे पैसा आए चाहे पैसा जाए, अपनी एसेट्स और लाइबिलिटीज़ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमारे देश की एसेट्स और लाइबिलिटीज़ जैसी होती है वो वैसे ही रहती है, ठीक है। हमारी एसेट्स और लाइबिलिटीज़ ना रेज यानी बढ़ती है, ना रिड्यूस यानी कम होती है, ठीक है। सिर्फ हमें ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करनी है इस अकाउंट में, रिसीट और पेमेंट की। बात ख़त्म। आगे चलो देखते हैं items of current account BOP। अब current account BOP में क्या-क्या आइटम आती है भाई, क्या-क्या चीज़ें हैं जो इस अकाउंट में हम लिखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आएगी इसमें export and import of goods, यानी एक्सपोर्ट का मतलब होता है अपने देश से बाहर किसी दूसरे देश में गुड्स को बेचना, और इंपोर्ट मतलब होता है बाहर किसी दूसरे देश से गुड्स खरीद के अपने देश में लेकर आना, ठीक है। इसको जो है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को क्या कहा जाता है, विजिबल ट्रेड कहा जाता है। विजिबल ट्रेड क्यों कहा जाता है, उसका एक रीज़न है, क्योंकि जो आपके गुड्स होते हैं वो टेंजिबल होते हैं, एक मटेरियल होते हैं। हम गुड्स को टच कर सकते हैं, हम गुड्स को देख सकते हैं ना, जैसे सोफ़ा हो गया, पेन हो गया, ये सभी चीज़ें। तो जब भी गुड्स का एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट होगा तो बोला जाएगा विजिबल ट्रेड हो रहा है, क्योंकि हम इनको सीन यानी देख सकते हैं जब ये बॉर्डर्स क्रॉस कर रहे हो, चाहे शिप के थ्रू हो चाहे प्लेन के थ्रू हो, इन्हें देखा जा सकता है। एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट हो रहा है मोबाइल का, चाहे मोबाइल खरीद रहे हो चाहे बेच रहे हो, आप उसको देख सकते हैं जब वो बॉर्डर क्रॉस कर रहा है तो। तो ये विजिबल ट्रेड, विजिबल यानी जो दिख रहा है। नेक्स्ट इसमें आएगा export and import of services. Services का भी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता है। इसको लेकिन क्या कहा जाता है, इनविजिबल ट्रेड कहा जाता है। अब इसे इनविजिबल ट्रेड इसलिए कहा जाता है क्योंकि सर्विसेज जो होती है वो नॉन टेंजिबल होती है, ठीक है, वो दिखती नहीं है। ये मटेरियल नहीं आएगा इधर।
और जब भी वो वो बॉर्डर्स क्रॉस करती है तो सर्विसेज नहीं दिखाई देती है। बैंकिंग सर्विसेज, इंश्योरेंस सर्विसेज कोई अपनी आंखों से थोड़ा ना देख सकता है, नहीं देख सकता ना। सो इनविजिबल शब्द का मतलब ही यही होता है, जिस चीज़ को देखा नहीं जा सकता है। एग्जाम्पल मैंने यहाँ लिखा हुआ है, जैसे कि आप इंश्योरेंस सर्विसेज दे रहे हैं बाहर किसी दूसरे देश के इंसान को, तो उसको नहीं देखा जा सकता है जब वो बॉर्डर क्रॉस कर रही है, दूसरे देश में जा रही है, उस सर्विस को नहीं देखा जा सकता अपनी आंखों से। नेक्स्ट है सर्विसेज की बात की जाए तो आगे दो टाइप्स की हैं ये, फैक्टर सर्विसेज और नॉन फैक्टर सर्विसेज। फैक्टर्स एक तरह से पता है क्या हो रहा है यहाँ, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की बात हो रही है, यानी प्रोडक्शन में जो चीज़ें हेल्प करती हैं जैसे लैंड, लेबर, capital, तो उनके रिगार्डिंग बात हो रही है यहाँ। सो फैक्टर सर्विसेज सबसे पहले जानते हैं क्या चीज़ होती है। दो services which led to factor payment और फैक्टर इनकम। वो सभी सर्विसेज जिनसे फैक्टर पेमेंट या फैक्टर इनकम जनरेट होती है उसे फैक्टर सर्विसेज कहा जाता है। जैसे कि हमने एक ले लिया फैक्टर सर्विसेज में एग्जांपल ले लिया लेबर का। एक लेबर जो होता है, एक इंसान जो होता है, वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या कंपनी में जाके अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, काम करता है, उसके बदले उसको वेजेस वगैरह मिलती है, कॉम्पेंसेशन मिलता है, है ना। तो वो चीज़ कहलाएगी जैसे फैक्टर सर्विसेज। क्यों? क्योंकि फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से आई है ये फैक्टर सर्विसेज। आगे बढ़ते हैं, नॉन फैक्टर सर्विसेज क्या होती हैं। नॉन फैक्टर सर्विसेज में सारी सर्विसेज आती हैं जो फैक्टर सर्विसेज नहीं होती हैं, यानी लैंड, लेबर, capital, एंटरप्रेन्योर, ये चार चीज़ों से अलावा जो उनसे सर्विस हो गई ना, वो सारी हो गई आपकी नॉन फैक्टर सर्विसेज। जैसे बैंकिंग सर्विसेज, बैंकिंग सर्विसेज होगी नॉन फैक्टर, क्योंकि इसमें फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का कोई लेना देना नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है करंट ट्रांसफ़र क्या होता है। It refers to transfers for free. अगर हम फ्री में किसी को कुछ ट्रांसफ़र करते हैं, जैसे कि आप हैं, आप यहाँ पे काम करते हैं, आपके बच्चे दूसरे देश में पढ़ने गए हुए हैं, आपने उसे उन्हें पैसा ट्रांसफ़र कर दिया, कोई गिफ्ट दे दिया, या आपके बच्चों ने वहाँ से ख़रीद के आपके लिए कुछ भिजवा दिया फ्री में, है ना, तो वो होता है करंट ट्रांसफ़र्स। एग्जाम्पल देखते हैं, अगर आप कोई भी ट्रांसफ़र कर रहे हैं, किसी को गिफ्ट दे रहे हैं, ग्रांट दे रहे हैं, तो ये सभी क्या आते हैं, करंट इसमें आते हैं, करंट ट्रांसफ़र्स में। इन्हें कैसे ट्रीट किया जाता है, इनविजिबल्स माना जाता है, क्योंकि ये चीज़ दिखती नहीं है। ठीक है, आप पैसे आप भेज रहे हैं किसी को तो वो चीज़ आप देख नहीं सकते ना, बॉर्डर्स क्रॉस करते वक्त ऑनलाइन पैसे चले जाते हैं। नेक्स्ट है current account records all payments to rest of the world as debit sign. अब जो है current account में मैंने बताया था क्या क्या आती है सारी, तो पेमेंट्स आएगी। ठीक है, पेमेंट हम किसको करते हैं, पैसे हम किसको देते हैं, rest of the world. Rest of the world यानी बाहर के देश, इंडिया को छोड़ के बाकी जितने भी देश बच गए हैं उन सभी को हम पेमेंट्स देंगे।
तो वो डेबिट की जाएंगी, माइनस की जाएंगी। और क्या आती है current account में? सारी रिसीट्स आती है। रिसीट यानी पैसा कहाँ से आएगा? रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, दूसरे देश के लोग हमें पैसा देंगे, इंडिया को पैसा देंगे, तो वो सभी क्रेडिट हो जाएगी, यानी प्लस हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। ठीक है, तो नेट रिसीट्स अगर निकालनी हो, उसका एग्जाम्पल दे रखा है difference between receipts and payment, यानी जितने पैसे आए जितने पैसे गए उन दोनों का डिफरेंस, उनको माइनस करके निकलती है नेट रिसीट्स। इसे ख़त्म ये आपकी वीडियो।